नेपाल समेत दिल्ले इंसियार यूपी बिहार उत्राखंड में बार बार आने वाले भुकम लगातार देश को डरा रहे हैं बीती रात लोग बस सोने की त्यारी ही कर रहे थे कि करीब 11 बच कर 32 मिनट पर भुकम का तेज जटका लगा लोग इतने सहेंग गए कि घंटों घर से बाहर ही बिताने पड़े इससे पहले भी बीते कुछ महीनों में उत्तर भारत और नेपाल में भुकम के जटके महसूस किये जा चुके हैं लेकिन ऐसे भुकम क्यों आ रहे हैं इसके पीछे का कारण क्या है दरसल हिमाले तीन श्रेडियों में बटा हुआ है गेटर हिमाले, बद्ध हिमाले और शिवालिक परवत की श्रेडिया हिमाली रिजन में पिछले 150 सालों में चार बड़े भुकम पाचुके हैं साल 1897 में शिलाउंग का भुकम, साल 1905 में कांगड़ा का भुकम, 1934 में बिहार नेपाल का भुकम, 1950 में असम का भुकम शामिल है इसके अलावा साल 1991 में उत्तरकाशी में, 1999 में चमोली में और 2015 में नेपाल में भी बड़ा भुकम पाया था वही नेशनल सेंटर फॉर सिस्मलोजी के वैग्यानिक संजय कुमार प्रजापती ने बताया कि हिमालेक शित्र हिमाचल प्रदेश नेपाल के पश्चिमी हिस्से और उत्तर भारत में भुकम से होने वाले जानमाल के नुक्सान से कैसे बचा जा सकता है इसके लिए खास बाबदड भी बताया है अबर पास्ट में भी अर्थविक देखें तो यहां पर न는बडर में भी अर्थविक आ चुके है अभी जनवरी 실ट में vídeos इन जनवरी में भी आया है तो जो कि इदिल्ली में भी फेल्ट हूआ होगा लेकिन अगर पूर क्वालिटी की बिल्डिंग है तो नुकसान की संभावना है अभी इसका जैसे रिपोर्ट अगर हम यह बता रहे हैं यहां पर अगर हम देखें कि अगर यह देखा जाए तो 6.2 का अगर इंटेंस्टी मैप देखें हम आपको बताएं तो यह अगर इसका लीजेंड देखें तो यह बताता है कि 6 का मतलब बिल्डिंग में क्रैक्स आते हैं मतादी की भारत में इस साल कई बार भुकम्प के हलके जटके मैसूस किये गए है वही डच रिसर्चर फ्रैंक हुगरबीट्स ने भी भारती महाद्यूप में बड़ा भुकम्प आने की भविश्रमारी की थी जो की भारत अफगारिस्तान और पाकिस्तान उक्षित्र के आसपास के इराकों में तबाही मचा सकता है